अगर आप इस चैनल पर नए है और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बैल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको हमारी नोटिफिकिशन सबसे पहले मिलती रहे तो फ्रेंड्स जैसा कि आप वेट कर रहे थे कि कब रिजल्ट अनाउंच होगा और जो कम्पिटीशन हुआ मैं बोल नहीं सकता सब्दों में कि कितना कम्पिटीशन बढ़ गया था मतलब बहुत ज़्यादा टफ ये कम्पिटीशन हो गया था in the end लेकिन लास्ट में अंत में जो मोनिका थी मोनिका जीत चुकी है सबसे पहले मोनिका को सुबकामनाई हमारी स्टेडी 24 ओफीसियल की पूरी टीम उनको सुबकामनाई दे रही है तो बहुत अच्छा मतलब पर्फोर्मेंस दिया सभी ने इतना मैं उमीद नहीं कर रहा था कि इतना टफ ये कम्पिटीश पर्फोर्मेंस देशन हो जाएगा और आप सोच नहीं सकते हैं अभी आप देख सकते हैं जो मोनिका की परसंटेज थी वोटिंग की वो थर्टीफोर परसंट थी और इसके बाद जतिन की थर्टीटू और आशिफ की थर्टीटू तो आप समझ सकते हंडर्ड में से ये को सबसे पहले सुबकामनाई नेक्स राउन के लिए पहुँच चुकी है और अब सेमी फाइनल होगा और उसमें देखते हैं क्या होता है और आने वाले मंत में जो और नेक्स कंपेटीशन होगा तो आप लोग ज़्यादा ची ज़्यादा उसमें कोशिस करें और जो साती र पाते हैं और हमारा जो टारगे việc मेंली वो टारगेट यह ही कि जो टैलेंट है ओट कालना है तो हमες कैसा प्लेटेवरम बनाना चाहरे हैं और आप लोगों की सपेस्पोर्ट के बिना या कुछ पॉसिबल नहीं हो सकता हमでも ओसा प्लेटेवरम बनाना चाहरे जहां पर मतलब ऐसा टेलेंट है किसी में, तो टेलेंट बहार निकल के आए, और बहुत अच्छा सपोर्ट कि आप लोगों ने, आगे इसमें और बदलाव करेंगे, तो आप लोग सपोर्ट करते रहें, तो स्टेडी 24 ओफिसियल इस फैमली पर नए हैं, तो सब्सक्राइब जरूर करें, तो